आज ही डाउटनट ऐप डाउनलोड करें। डाउटनट पर होगा अब आपके सभी मैथ्स, केमिस्ट्री, फिजिक्स और बायोलॉजी डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
Hello everyone, आज हम करेंगे चैप्टर टू ऑफ स्टेटिस्टिक्स जो है कलेक्शन ऑफ डेटा। एंड आज का जो हमारा टॉपिक है वो है primary and secondary data. तो आज हम पढ़ेंगे Primary Data के बारे में एंड Secondary Data के बारे में। जैसे कि हमें पता है कि जो प्राइमरी सोर्सेज होते हैं डेटा के, वो हमें क्या ऑफर करते हैं? Primary Data, क्योंकि वो हैं ही सोर्सेज किसके? Primary Data के। एंड इसी तरीके से जो सेकेंडरी सोर्सेज हैं डेटा के, वो हमें क्या ऑफर करेंगे? Secondary data. लेकिन हम पढ़ चुके हैं कि primary sources and secondary sources क्या होते हैं कलेक्शन ऑफ डेटा के। अब हमें ये जानना है कि primary data and secondary data क्या होता है। Primary Data वो डेटा होता है जो कलेक्ट किया जाता है, और कौन करता है ये? ये कलेक्ट करता है इन्वेस्टिगेटर अपने पर्पस के लिए, खुद के पर्पस के लिए पहली बार एंड शुरू से लेकर एंड तक वो खुद कलेक्ट करता है, तो उसे क्या कहते हैं हम? Primary data. तो ये डेटा कलेक्ट करेगा एक इन्वेस्टिगेटर पहली बार के लिए, अपने खुद के पर्पस के लिए, बिगनिंग से लेकर एंड तक, तो उसे हम क्या कहेंगे? Primary data. एंड इसको कलेक्ट करा जाता है कहाँ से? उन सोर्सेज से जहाँ से ये इंफॉर्मेशन ओरिजिन लेती है, वहाँ से ये क्या होती है? ओरिजिनेट होती है। तो जो Primary Data है ये क्या होता है? ये ओरिजिनल होता है, ये कंसर्न्ड होता है इन्वेस्टिगेटर, जो इन्वेस्टिगेटर से कंसर्न होता है इज द फर्स्ट पर्सन, जो हमारा इन्वेस्टिगेटर ये इस डेटा से रिलेटेड जो भी इंफॉर्मेशन निकाल रहा है, ये वो पहला बंदा होता है जो इस इंफॉर्मेशन को कलेक्ट करता है एंड देयरफॉर इसे हम क्या बोलते हैं? फर्स्ट हैंड इंफॉर्मेशन। अगर हम दूसरे वर्ड्स में बात करें तो हम वेसल एक इंसान था जिसने बोला था डेटा ओरिजिनली जो कलेक्ट किया जाता है किसके प्रोसेस में? इन्वेस्टिगेशन के प्रोसेस में, उसे हम क्या कहते हैं? Primary data. तो वेसल के हिसाब से जिस डेटा को आप कलेक्ट करोगे इन्वेस्टिगेशन के प्रोसेस में, तो उसे क्या कहोगे? Primary data. अब हम क्या देखते हैं, फॉर एग्जाम्पल अगर हम एग्जाम्पल के तरीके से समझना चाहें तो हम बोल सकते हैं कि हो सकता है कि आप इंटरेस्टेड हो क्या फाइंड करने में, सोशियो इकोनॉमिक स्टेट जानने में, किन बच्चों की, जो बच्चे क्लास नाइन्थ में हैं उनकी आप सोशियो इकोनॉमिक स्टेट जानना चाहते हो। एंड ये बच्चे वो स्पेसिफिक बच्चे हैं जिन्होंने क्या सिक्योर किया है, जिन्होंने सिक्योर किया है फर्स्ट डिवीजन। किसमें उन्होंने सिक्योर किया है फर्स्ट डिवीजन अपने मैट्रिकुलेशन एग्जामिनेशन में। तो आप इनकी सोशियो इकोनॉमिक स्टेट जानने में बहुत ज़्यादा इंटरेस्टेड हो। तो आप क्या कर सकते हो, अब हम देखते हैं कि इस केस में आप कलेक्ट कर सकते हो इन्फॉर्मेशन किस किस चीज़ों के बारे में। आप उनकी पॉकेट अलाउंस के बारे में बात कर सकते हो, उसके बारे में इंफॉर्मेशन निकाल सकते हो, उनकी फैमिली इनकम के बारे में निकाल सकते हो कि उनकी फैमिली इन टोटल कितना कमाती है या पर कैपिटा एवरेज में क्या इनकम है, एंड उनके एजुकेशनल स्टेटस कि वो कितना ज़्यादा पढ़े लिखे हैं या क्या स्टेटस है उनके एजुकेशन का, एंड उनकी फैमिली मेम्बर्स का एंड सो ऑन एक्सेट्रा। तो आप इन सब के बारे में इंफॉर्मेशन निकाल सकते हो। ये इंफॉर्मेशन जो है अगर आप खुद जाके निकाल रहे हो एंड आप फर्स्ट पर्सन हो इनके पास अप्रोच करने के लिए, एंड इससे रिलेटेड जो आप स्टडी कर रहे हो उससे रिलेटेड पहली बार आप ऐसी इंफॉर्मेशन निकाल रहे हो, तो क्या होगा ये, इसे हम क्या कहेंगे, इसे हम कहेंगे Primary Data, क्योंकि इन लोगों से इसके बारे में इंफॉर्मेशन जो आपको मिल रही है वो ओरिजिनल है, आपको उनके सोर्स ऑफ ओरिजिन से मिल रही है और आप पहले पर्सन हो, तो इसको क्या कहेंगे हम, Primary Data. ये हमारा हो गया Primary Data का एग्जाम्पल। उसके बाद हम देखते हैं कि Secondary Data क्या होता है। Secondary Data को अगर हम समझने की कोशिश करें तो अगर हम एम एम ब्लेयर जो एक इंसान है उसके बारे में बात करें तो उसके हिसाब से Secondary Data जो है ये वो डेटा होता था जो ऑलरेडी एग्जिस्ट करता था, मतलब जो ऑलरेडी प्रेजेंट था एंड जिसको कलेक्ट किया गया था किसी और पर्पस के लिए अदर देन, मतलब आ, उसको कलेक्ट किया हुआ है पहले लेकिन उस चीज़ के लिए नहीं किया जो क्वेश्चंस आप जिनका आंसर चाहते हो या जो क्वेश्चंस आपके दिमाग में हैं उनके आंसर के लिए उनको कलेक्ट नहीं किया गया, बट किसी और पर्पस के लिए कैलकुलेट या उनको कलेक्ट किया गया, तो उसे हम क्या कहते हैं, Secondary Data. एंड वहीं अगर हम वेसल के वर्ड्स में बात करें तो वेसल के हिसाब से डेटा, Secondary Data वो होता है जो डेटा कलेक्ट किया जाता है बाकी लोगों से, क्योंकि वो ऑलरेडी इस चीज़ को कलेक्ट कर चुके होते हैं, तो हम उसे क्या बोलेंगे, Secondary Data.
ये जो डेटा होता है ये देयरफॉर हम इसे क्या बोलते हैं, सेकेंड हैंड डेटा, क्योंकि ऑलरेडी ये कोई पहले डेटा यूज कर चुका है, निकाल चुका है। बिकॉज ये जो डेटा है ये इसको पहले ऑलरेडी कलेक्ट कर चुके हैं या कोई और कलेक्ट कर चुका है। ये जो अवेलेबल किए जाते हैं डेटा किस फॉर्म में, पब्लिश्ड फॉर्म में या अनपब्लिश्ड रिपोर्ट्स की फॉर्म में, क्योंकि ये कलेक्टेड है तो या तो वो डेटा पब्लिश्ड होगा या अनपब्लिश्ड होगा। फॉर एग्जाम्पल, एग्जाम्पल के फॉर्म में देखें तो जो हमारा डेटा है किससे related, data relating to Indian railways, Indian railways से रिलेटेड जो हमारा डेटा है, अगर वो डेटा जो है जो एनुअली पब्लिश किया जाता है, कौन करता है, रेलवे बोर्ड। ये कौन पब्लिश करता है, ये एनुअली पब्लिश कौन करता है, रेलवे बोर्ड। रेलवे बोर्ड इसको हर साल पब्लिश करता है। तो इसको हम क्या कहेंगे, इसको हम कहेंगे Secondary Data, क्योंकि अगर कोई रिसर्चर इसे यूज़ कर रहा है तो उसके लिए क्या होगा, उसके लिए Secondary Data होगा, क्योंकि ऑलरेडी ये कोई कलेक्ट कर चुका है एंड ये ऑलरेडी एग्जिस्टिंग डेटा है। अब हम समझने की कोशिश करेंगे क्या डिफरेंसेस किसके बीच में, Primary Data के बीच में एंड Secondary Data के बीच में। जो हम देखते हैं, हम कुछ डिफरेंसेस देखेंगे, हम कुछ प्रिंसिपल डिफरेंसेस देखेंगे Primary Data के बीच में एंड Secondary Data के बीच में। सबसे पहले जो हमारा बेसिस है वो है डिफरेंस इन ओरिजिनलिटी। जो Primary Data है वो ओरिजिनल होता है क्योंकि वो कलेक्ट किया जाता है इन्वेस्टिगेटर के through from the source of their origin. जहाँ से वो ओरिजिनेट कर रहा है, जहाँ से वो डेटा जन्म ले रहा है, वहाँ से डायरेक्टली इन्वेस्टिगेटर कलेक्ट करता है। हाउएवर जो Secondary Data है वो कलेक्ट ऑलरेडी हो चुका होता है, वो ऑलरेडी एग्जिस्टेंस होता है उसकी, उस डेटा की ऑलरेडी कलेक्ट किया गया होता है एंड देयरफॉर वो ओरिजिनल नहीं होता। सेकेंड जो हमारा बेसिस है वो है डिफरेंस इन ऑब्जेक्टिव। अगर हम Primary Data की बात करें तो उसका जो टॉपिक होता है वो ऑलवेज रिलेटेड होता है एक स्पेसिफिक ऑब्जेक्टिव से। मतलब Primary Data कलेक्ट करने का एक स्पेसिफिक, एक पर्टिकुलर ऑब्जेक्टिव होता है जो किसका होता है, इन्वेस्टिगेटर का होता है। एंड देयरफॉर ये जो डेटा होता है इसमें कोई भी एडजस्टमेंट नहीं होती है करंट स्टडी या कंसर्न स्टडी के हिसाब से। मतलब हम ये जो डेटा है ये अपने हिसाब से क्या करते हैं, निकालते हैं, ना कि हम किसी और डेटा में कोई एडजस्टमेंट करके उसे यूज़ करते हैं। ऑन द अदर हैंड अगर हम Secondary Data की बात करें तो ये डेटा ऑलरेडी क्या होता है, ये ऑलरेडी कलेक्ट कर चुके होता है कोई ना कोई किसी और पर्पस के लिए। देयरफॉर ये जो डेटा है इसको हमें एडजस्ट करना पड़ता है अपनी नीड्स के हिसाब से। लेट्स सपोज अगर आपको डेटा चाहिए कुछ लोगों की पर कैपिटा इनकम का, एंड अगर कोई वही कोई पर्सन वही डेटा कलेक्ट कर चुका है किसी और पर्पस के लिए, तो आपका जो पर्सनल ऑब्जेक्टिव है उसको सूट करने के लिए आपको अपने आप उस डेटा को क्या करना पड़ेगा, मॉडिफाई करना पड़ेगा या एडजस्ट करना पड़ेगा। उसके बाद जो हमारे पास थर्ड ऑब्जेक्टिव आता है वो आता है difference in cost of collection. अगर हम Primary Data की बात करें तो Primary Data हमारा कॉस्टली होता है। क्यों? क्योंकि उसको कलेक्ट करने में टाइम, पैसा एंड एफर्ट्स, मेहनत ज़्यादा लगती है अगर हम Secondary Data से कंपेयर करें तो। ऐसा इसलिए होता है क्योंकि Primary Data कलेक्ट करा जा रहा है पहली बार के लिए एंड वो भी अपने सोर्स ऑफ ओरिजिन से, तो इसलिए उसको कलेक्ट करने में ज़्यादा टाइम लगता है। लेकिन वहीं हमें ज़्यादा एफर्ट्स भी लगाने पड़ते हैं एंड ज़्यादा पैसा भी लगाना पड़ता है। लेकिन अगर हम Secondary Data की बात करें तो क्योंकि वो ऑलरेडी कलेक्ट हो चुका है तो हमें या तो वो पब्लिश सोर्सेस से कलेक्ट करना है या अनपब्लिश सोर्सेस से कलेक्ट करना है। तो पब्लिश या अनपब्लिश्ड रिपोर्ट से जस्ट कलेक्ट करना है, इसलिए इसमें कम टाइम, कम पैसे एंड कम एफर्ट्स लगते हैं एंड ये देयरफॉर लेस एक्सपेंसिव होता है अगर हम किससे कंपेयर करें, अगर हम Primary Data से कंपेयर करें तो। ऑफ कोर्स हमें ये नोट करना चाहिए कि कोई बहुत ही बड़ा fundamental difference primary data and secondary data में नहीं है। डेटा जो है वो डेटा ही होता है, चाहे वो Primary हो या चाहे वो सेकेंडरी हो। वो सबसे पहले क्या है हमारा डेटा, एंड उसको क्लासिफाई किया जाता है Primary या सेकेंडरी उस बेसिस पे कि ये देखा जाता है कि वो फर्स्ट हैंड डेटा है या सेकेंड हैंड डेटा है। फॉर एग्जाम्पल हम देख सकते हैं कि जो सेक्रिस्ट एक बंदा है उसने ये चीज़ राइटली पॉइंट करी थी कि अगर हमें primary data and secondary data में डिस्टिंक्शन मतलब उनके बीच में डिफरेंस बताना है तो वो क्या है, वो एक डिग्री है। डेटा जो है वो Primary एक पर्सन के लिए हो सकता है, लेकिन अगर हम देखें तो वो क्या हो सकता है, वो दूसरे बंदे के हाथ में वो डेटा सेकेंडरी हो सकता है। तो है तो वो डेटा ही एक पर्सन के लिए वो Primary है एंड एक के लिए वो सेकेंडरी है। एंड ऐसा कैसे हो सकता है?
ऐसा हम देख सकते हैं कि ऐसा इसलिए पॉसिबल है क्योंकि ऐसे बहुत सारे एग्जाम्पल्स हम अपनी लाइफ में देखते हैं कि अगर कोई एक डेटा पर्टिकुलर सेट जो है वो एक इन्वेस्टिगेटर ने कलेक्ट किया है एक स्पेसिफिक पर्पस के लिए अपने सोर्स ऑफ ओरिजिन से, तो उसके लिए क्या होगा, वो उस सोर्स ऑफ ओरिजिन से, क्योंकि उसी इन्वेस्टिगर इन्वेस्टिगेटर ने कलेक्ट किया है, तो उसे हम Primary Data कहेंगे। लेकिन वहीं अगर इसको किसी और ने यूज़ किया और उसके लिए वो डेटा क्या होगा, किसी और ने यूज़ किया तो उसके लिए ये डेटा, वही डेटा क्या हो जाएगा, सेकेंडरी, क्योंकि ये ऑलरेडी कलेक्टेड है एंड उसने खुद कलेक्ट नहीं करा, तो यही डेटा सेकेंडरी हो जाएगा when used by another person. अगर कोई और बंदा इसे यूज़ करता है तो उसके लिए सेकेंडरी डेटा हो जाएगा। तो इसमें हमने पढ़ा Primary Data के बारे में, Secondary Data के बारे में एंड उनके कुछ प्रिंसिपल डिस्टिंक्शंस हमने आज देखे। Thank you.
क्लास सिक्स से ट्वेल्थ से लेके नीट, I I T, JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें डाउटनट ऐप या व्हाट्सएप कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।